करनाटक में जैनमुनी की नसन सत्या के ब्रोध में देश व्यापी ब्रोध प्रदर्सन का दौर जारी है इसी कड़ी में जैन समाज के भारत बंद के आबहन को आज दमो जिला मुख्याले पर भी ब्यापक समर्थन मिलता हुआ नजाराया वही जैन समाज के द्वारा बिसाहल मौन जलूस निकाला गया जो नगर के प्रमुक मार्गों से होता हुआ कलेक्टरेट का रहला पहुचा जहाँ पर बड़ी संख्या में समाज जैनों के लाबा बिभिन समाज के प्रतनी दियों की मौजूदगी में बड़ी संख्या मेहला बर की मौजूदगी में देश के महा महें राष्टपती महुदगी प्रदान मंत्री महुदगी राज करनाटक के मुक्ध मंत्री महुदगी के नाम पर एक ग्यापन सकल दिगंबर जैन समाज के लाबा बिस्वंदू परिज़द बससंग्दल सहिद अन संग्ठनों के दोरा सोपा गया इस दोरान बक्ताओं ने अपनी बात रखी और अहिंसक्त जैन समाज के संतों के साथ जिस्ट्रकार का बढ़ता हो रहा है उसके लिए कर खोड़ा पड़ती जता रही इस बात के प्रदीखेद प्रटट किया है मुनीश्री सुधा सागर महराज जी ने जो ये देश भर का आवाहन किया है भारत बंद का आवाहन किया है ऐसा एक नहीं अनेक बंद होने चाहिए रात में हमें गिरनाजी के लिए लड़ाई लड़ने पड़ रही है जार खंड में हमें सम्मेश शिकर जी के लिए जो हमारे उन्नेस तिर्थंकरों की मौक्ष स्थली रही है उसके लिए जैन समाज लड़ने खड़ा है क्यों जैन समाज के दिर्थंकरों की मौक्ष स्थली की जैनसन आचार कामकुमा नंदी जी मुनी राज की निर्संस अत्या के ब्रोध में आरत बंद का योजन एवं जैन्ची तीट छेत्रों पर हो रहे अवेध अतिकर्मनों को अटाने से द्विन मांगों को पूरी कराने वाबत ज्यापन जैनसन आचार कामकुमा नंदी मुनी राज का अपरान कर उनकी निर्संस अत्या करके उनके साव के टुकड़े टुकड़े करके बोर्वेल एवं अनिस्तानों पर भैक दिया गया था जिसका भारत की संपूर्ण जैन एवं अहिंसक सर्व समाज को घुर्थ भर्षपना करती है एवं इस घटना के बिरोद में अपना निम्दा प्रस्ता पारित करती है एवं साथन प्रसांस से निम्द मांग करते हैं कि इस प्रकारण को पास्टे में ले जाकर हत्यारों को कैनुरी ग्रायमंतिरी तत्काल अपनी ब्याहन जादी करें पारती संवीदान में अल्प संक्याकों को दिये गए संबादेक संबैदानेक अधिकारों के तहट राष्टी एवं राच जैन आयरोक का गठन हो जिस जैन हित में जुड़े मुद्दों पर सुनवाई के पून अधिकारों कि एक सादू की हत्या कर दी जाती है और टुकड़े टुकड़े करके फेग दिये जाते हैं यह कानुन विवस्ता जो जर्जा बुरे है वह लोग दोस्ति हैं और मैं तो यह कहना चाहूंगा कि सरकार किसी की भी हो कोई भी हो केंद्र में बैठी हुई सरकार को यह सारी चीजे देखना चाहिए गेंद्र में बैठी हुई सरकार को यह भी विवस्ता करना चाहिए कि सादू संतों के इस्थानों पर जहां वह बैठते हैं वह सुरक्षत रखे जाए और वहां पर पुलिस विवस्ता भी की जाए ताकि वह अपने जो उनके चीजां होती ह हैं सादू संतों की जो किरियां होती हैं दिन चर्यां होती हैं वह अपने धंग से अपने साब से कर सका हैं सरकार दूसी है और